नमस्कार, पूजा मिश्रा के साथ आप देख रहे हैं hm news। बढ़ते हैं आज की खास खबर की ओर। उत्तर प्रदेश के नोएडा थाना सेक्टर 39 क्षेत्र के हाजीपुर के पास चाकू गोंदकर एक शख्स की बेरहमी से हत्या कर दी गई। इस मामले में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है और इनके कब्जे से हत्या में इस्तेमाल किया गया चाकू भी पुलिस ने बरामद किया है। बताया जा रहा है कि एक आरोपी फरार है, पुलिस उसकी तलाश में जगह जगह छापेमारी कर रही है। पुलिस का कहना है कि जल्द ही तीसरे आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हत्या के पीछे की अवैध संबंध की बात बताई जा रही है। आरोपियों की चचेरी विधवा बहन से एक शख्स के साथ अवैध संबंध थे। बीते बुधवार को थाना सेक्टर 39 सुबह करीब 8 बजे पुलिस को सूचना मिली थी कि हाजीपुर सोसाइटी के गेट नंबर 2 सेक्टर 104 में एक शख्स की किसी धारदार हथियार से हत्या कर दी गई है। जांच के दौरान पता चला कि मृतक का नाम राम सिंह पुत्र दयाराम है, जो गुनारा थाना जलालाबाद जिला शाहजहांपुर का रहने वाला है। जांच के दौरान पता चला कि मृतक का नाम राम सिंह पुत्र दयाराम है, जो गुनारा थाना जलालाबाद जिला शाहजहांपुर का रहने वाला है और उसकी उम्र 32 वर्षीय है। मृतक के भाई ने राजेश कुमार ने थाने में अज्ञात के खिलाफ मामला भी दर्ज कराया था। पुलिस ने मामले को सुलझाने के लिए एक टीम का गठन भी किया। सर्वे लाइन और मुखबिरों की मदद ली गई। फिर पुलिस को एक सुराग मिला और जलालाबाद जिला शाहजहांपुर के रहने वाले मोहन को गिरफ्तार भी किया गया। सर्वे लाइन और मुखबिरों की मदद ली गई। फिर पुलिस को एक सुराग मिला और जलालाबाद जिला शाहजहांपुर के रहने वाले मोहन को गिरफ्तार किया गया। फिर इसके साथ सख्ती से पूछताछ की गई तो सारे मामले से पर्दा उठ गया। पुलिस ने इसकी निशानदेही से दूसरे आरोपी को भी पकड़ा और हत्या में इस्तेमाल किया गया चाकू को भी बरामद किया। हत्या में शामिल एक आरोपी फरार बताया जा रहा है, जिसकी तलाश अभी की जा रही है। इस मामले पर एडिशनल डीसीपी रणविजय सिंह ने बताया कि हत्यारा और मृतक दोनों ही चचेरे भाई हैं। मृतक राम सिंह का इनकी विधवा बहन के साथ अवैध संबंध था, जिसके कारण हत्या को अंजाम दिया गया। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और जेल भेज दिया है। तीसरे की तलाश अभी जारी है। शव को पोस्टमार्टम करने के बाद मृतक के परिजनों को सौंप दिया गया है। तो ये थे हमारी आज की खास खबर। इसी तरह की खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए HM news.